मूवी की शुरुआत में हम फ्यूचर यानी कि 2050 का सीन देखते हैं, जहां adam नाम का एक कैप्टन एक स्पेसशिप को लेकर भाग रहा था और एक स्पेसशिप उसका पीछा कर रही थी और उसके ऊपर गोलियां बरसा रही थी। इसी दौरान एक गोली adam के पेट में भी लग जाती है। फिर adam स्पेसशिप में लगे एक बटन को ऑन करता है, जिससे कि वहां पर एक लूप होल क्रिएट हो जाती है और वो अपने स्पेसशिप के साथ साथ उस लूप होल के ज़रिए कहीं गायब हो जाता है। अब हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं, जहाँ जूनियर adam को उसके स्कूल के बच्चे बहुत परेशान क्या करते थे, बट adam बहुत ही बड़बोला था, जिस वजह से वो अक्सर पिटता रहता था। उसकी मॉम भी हमेशा उससे परेशान रहती थी और उसे बहुत समझाने की कोशिश करती थी। फिर एक शाम उसकी मॉम उसे बताती है कि मैं अपने ऑफ़िस के एक दोस्त के साथ डिनर पर जा रही हूँ, तुम अपना डिनर टाइम पर खत्म कर लेना। जिस पर adam अपनी मॉम की खिंचाई करते हुए कहता है कि आप डिनर पर जा रही हो या फिर डेट पर।
बड़ा हरामी हो बेटा।
क्योंकि adam के डैड की मौत एक कार एक्सीडेंट में हो गई थी, जिसके बाद से वो लोग अकेले थे। मॉम के जाने के बाद adam गेम खेलने लगता है और तभी उसके घर की लाइट चली जाती है और उसका कुत्ता हॉकिंग भौंकते हुए घर से बाहर भाग जाता है। adam अपने कुत्ते का पीछा करता है और फिर वो देखता है कि आसमान से कुछ चिंगारियां गिर रही है। ये सब देखने के बाद जूनियर adam डर जाता है और उसकी सांस फूलने लगती है। वो अपने इनहेलर को निकाल कर सांस लेता है, क्योंकि जूनियर adam एक अस्थमा का मरीज़ था। फिर वो अपने डैड के गैराज के अंदर जाता है, जहां वो adam को देखता है और उसे चोर समझकर बैट उठा लेता है, जिस पर adam उसे कहता है कि डरो मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। वो उसे पूछता है कि तुम्हारी मॉम कहाँ है। वो बताता है कि वो डेरिक के साथ डेट पर गई है, जिस पर adam कहता है कि ये वही है ना जिसके बकरे के जैसी दाढ़ी है। फिर adam अपने घर जाता है अपने घाव को ठीक और खाने का कुछ सामान लेने के लिए। जूनियर adam adam के हाव भाव को देखकर शौक हो जाता है, क्योंकि उसका पूरा तौर तरीका बिल्कुल उसी की तरह था। फिर adam अपने घाव को साफ करने लगता है तो उसके अंदर से आवाजें आने लगती है, जिस पर वो जूनियर adam से कहता है कि अपनी नाक बंद कर लो, क्योंकि खांसी के साथ साथ गैस भी इसी रास्ते से निकल रही है। जूनियर adam उसके और उसके सामानों के बारे में पूछता है, बट adam उसे कुछ नहीं बताता। फिर बाय मिस्टेक जब adam के मुंह से adam का नाम निकल जाता है तो वो शॉक हो जाता है कि तुम्हें मेरा नाम कैसे पता चला। फिर वो उसे उसकी पूरी हिस्ट्री बता देता है, जिसे सुनने के बाद जूनियर adam बेहोश होने लगता है और फिर adam उसे उसका इनहेलर निकाल कर देता है, जिसके बाद जूनियर adam को ये समझ में आ जाता है कि वो दोनों एक ही है और वो फ्यूचर से आया है। फिर adam जूनियर adam को अपने साथ स्पेसशिप में लेकर जाता है ताकि वो स्पेसशिप को ठीक कर सके, क्योंकि वो क्रैश हो गया था। फिर वो अपने टाइमशिप के ऑटोमेटिक खुद को ठीक करने वाले सेटिंग को ऑन करके छोड़ देता है और जूनियर adam से कहता है कि अब तुम अपने घर जाओ ताकि मॉम तुम्हारे ऊपर शक ना करे। फिर जब उसकी मॉम घर आती है तो उसका वो दोस्त भी उसके घर पर आता है, जिसे देखकर जूनियर adam उससे कहता है कि तुम्हें अपने बकरे जैसे दाढ़ी पर तो बहुत नाच होगा ना। जूनियर adam के बिहेवियर से उसकी मॉम बहुत हर्ट होती है फिर अगले दिन मॉम के ऑफ़िस जाने के बाद जूनियर adam adam से मिलने जाता है और वो उसके बॉडी को देखकर कहता है कि मेरी फ्यूचर में होने वाली बॉडी इतनी अच्छी है, क्या हम फ्यूचर में लड़कियाँ भी पटाएँगे? मेरी कितनी गर्लफ्रेंड होगी फ्यूचर में? जिस पर adam उसे कहता है कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? यहाँ यूनिवर्स में इतना कुछ हो रहा है और तुम्हें बस लड़कियाँ पटाने की पड़ी है। क्या लड़कियों को पटाना मेरे ट्वेंटी फिफ्टी से यहाँ आने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? फिर adam जूनियर adam के साथ दवा लेने मार्केट में जाता है और जूनियर adam को बाहर ही रुकने को कहता है, लेकिन तभी वहाँ जूनियर adam के स्कूल के बच्चे आ जाते हैं और तभी adam वहाँ आकर जूनियर adam को उन्हें मारने के लिए मोटिवेट करता है, जिसके बाद जूनियर adam फुल कॉन्फिडेंस में जाकर उन्हें बोलता है कि मादर, मैं तुम्हारा केला छील दूँगा। बट वो फिर भी मार खाकर भाग जाता है, जिसके बाद adam उन बच्चों को धमकी देता है और वो बच्चे डर के मारे पैट में ही सुसु कर देते हैं। फिर जब वो दोनों घर आते हैं तो जूनियर adam उसके सामानों को चेक कर रहा था, जहाँ उसे एक फ़ोटो मिलती है। जब वो adam से उस फ़ोटो के बारे में पूछता है तो वो उसे बताता है कि ये मेरी वाइफ है, जिस पर adam उसे कहता है कि ये मेरी क्या होता है, वो हमारी वाइफ हुई ना। जिसके बाद adam वहाँ से गुस्से में एक बार में चला जाता है, जहाँ वो अपने मॉम को देखता है। adam की मॉम वेटर से अपने बेटे के बारे में बात करते हुए बहुत बुरा फील कर रही थी, क्योंकि वो अपने बेटे से बहुत प्यार और केयर करती थी, लेकिन जूनियर adam का बर्ताव बिल्कुल भी ठीक नहीं था। adam अपने मॉम को देखकर कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो आपसे बहुत प्यार करता है, जिस पर उसकी मॉम उससे कहती है कि शायद तुम अपने मॉम से बहुत प्यार करते होगे, जिस पर adam कहता है कि हाँ बहुत। फिर adam वहाँ से चला जाता है और अब एंट्री होती है इस मूवी के विलन की। दरअसल मूवी के स्टार्टिंग में जो लोग adam का पीछा कर रहे थे वो सोवियंट यानी कि माया के लोग थे और माया वो थी जो टाइम शिप के ज़रिए टाइम ट्रेवल करके बहुत पैसे कमा रही थी। फिर हमें ये पता चलता है कि adam की वाइफ लॉरा को माया की कंपनी ने कुछ इन्फॉर्मेशन लेने के लिए 2018 में भेजा था, लेकिन वो वापस नहीं लौटी और adam को बताया कि उससे उसका जेट नहीं संभला और वो क्रैश हो गया और लॉरा मर गई। बट लॉरा पूरे प्रोग्राम में सबसे बेस्ट पायलट थी, जिस वजह से adam को सोरियन पर शक होने लगता है और वो बिना परमिशन के सोरियन के एक स्पेसशिप जो सिर्फ़ adam के डीएनए से ही ऑन हो सकता था, वो उसे लेकर 2018 में जाने के लिए भाग जाता है। बट गलती से वो 2020 में पहुँच जाता है और उसका पीछा करते करते माया भी 2020 में अपने कुछ एडवांस सोल्जर को लेकर पहुँच जाती है और फिर सोरियन के कुछ लोग adam के ऊपर हमला कर देते हैं। बट adam एक के बाद एक सबकी कुटाई करना शुरू कर देता है। फिर माया और उसके साथ काम करने वाला क्रिस्टोन भी वहाँ आ जाते हैं ताकि वो लोग उसे पकड़कर वापस से 2050 में ले जा सके। क्रिस्टोन adam से सोट फेंकने को कहता है और उसे मारने लगता है और फिर माया उससे कहती है कि तुम और लॉरा मेरे लिए फैमिली के जैसे हो, मैंने लॉरा को नहीं मारा, अब बहुत हो गया, वापस चलो। और तभी वो लोग adam को वापस भेजने की प्रोसेस को शुरू ही करते हैं कि तभी adam की वाइफ लॉरा, जो 2018 में ही वहाँ आ चुकी थी, वो वहाँ आकर उनके जेट के ऊपर हमला कर देती है और मौका मिलते ही adam अपनी सोट को लेकर उन सबकी धुलाई करने लगता है और लॉरा के साथ उसके वैन में निकल जाता है।
लॉरा उसे पूछती है कि ये बड़बोला कौन है, जिस पर वो उसे बताता है कि तुम कहती थी ना कि काश मैं तुमसे पहले मिला होता, लो मिल लो मुझसे। बट सोरियन के लोग अभी भी उनके पीछे पड़े थे। फिर जैसे तैसे वो लोग वहाँ से बचकर निकल जाते हैं। adam उसे पूछता है कि आखिर तुमने हमें ढूंढा कैसे, जिस पर वो उसे बताती है कि मैं डेटा एनालाइज कर रही थी और मुझे पता लगा कि किसी ने 2018 में आकर पाश के साथ छेड़छाड़ की है। दरअसल 2018 में ही adam के डैडी ने टाइम मशीन को बनाया था, इसीलिए माया 2018 में स्टॉक की टिप लेकर उसमें इन्वेस्ट करने और उन पॉलिटिशियन को खत्म करने आई थी जो उसे फ्यूचर में टाइम ट्रेवल करने से रोक रहे थे। और जब ये बात लॉरा को पता चली कि कोई 2018 में गया है तो वो भी 2018 में आ गई थी। जिसके बाद जब सोवियत को लॉरा के वहां आने का पता चला तो उन्होंने उसके जेट को उड़ा दिया, बट लॉरा अपनी जान बचाकर वहां से निकल गई और 2018 में ही फंस गई। और फिर वो दोनों में रोमांस शुरू हो जाता है और जूनियर adam उनसे कहता है कि मुझे लगता है मुझे वॉल्क पर निकल जाना चाहिए, और वो उन दोनों को गुटरगुं करने छोड़कर वहां से चला जाता है। फिर वो लोग आपस में बातें करते हैं और माया उसे बताती है कि तुम्हें 2018 में जाना होगा और टाइम मशीन को बनने से रोकना होगा ताकि फ्यूचर में सब कुछ नॉर्मल हो सके। adam उसे अपने साथ चलने को कहता है, पर लॉरा उसे कहती है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती क्योंकि तुम्हारी जेट सिर्फ तुम्हारे डीएनए को ही एक्सेप्ट कर सकती है। तुम्हारी और जूनियर adam की डीएनए तो एक है मगर मेरी नहीं, इसीलिए मैं यहीं रहकर उन सबको रोकूंगी और मैंने इस दिन के लिए बहुत सालों से डिफेंस तैयार कर रखी है। और तभी सोवियत के लोग वहां आ जाते हैं और उन लोगों के ऊपर हमला करने लगते हैं। लॉरा adam को समझा बुझाकर वहां से भेज देती है और सोवियत के लोग वहां आकर लॉरा के ऊपर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं, बट लॉरा उन्हें अपने गन से शूट करके मार देती है। फिर एट the end माया खुद आकर लॉरा से पूछती है कि बताओ तुम्हारा पति कहाँ है, जिस पर वो कहती है कि वो थोड़ा बिजी है। और फिर माया लॉरा को शूट करके फिर से मार देती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि adam अपने जेट के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा था और फिर माया उसका पीछा करने लगती है। जेट के स्पीड से जूनियर adam की हालत खराब हो रही थी। फिर किसी तरह adam माया को चकमा देकर वहां से निकल जाता है और फिर टाइम लूप क्रिएट करके वहां से गायब हो जाता है। और वो दोनों, ओ सॉरी दोनों नहीं, वो एक, सॉरी एक नहीं दो, अरे यार छोड़ो, ये समझो कि adam और जूनियर adam 2018 में पहुंच जाते हैं, जहां उसके डैड लुइस अपने यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को टाइम के बारे में लेक्चर दे रहे थे और उनकी क्लास को adam भी अटेम्प्ट कर रहा था। फिर जब सारे बच्चे चले जाते हैं तो उसके डैड देखते हैं कि उनका एक स्टूडेंट अभी भी वही है और वो उसे एक झटके में ही पहचान लेते हैं और बोलते हैं adam, और तभी जूनियर adam भी वहां आकर उन्हें गले लगा लेता है और वो तुरंत समझ जाते हैं कि वो लोग टाइम ट्रेवल करके वहां आए हैं। जिसके बाद adam के डैड बोलते हैं कि देखो मैं तुम लोगों को यहाँ देखकर बहुत खुश हूँ, बट तुम लोगों को यहाँ नहीं आना चाहिए था। और वो कंटिन्यू उन्हें स्पीच देने लगते हैं कि तुम वापस चले जाओ, तुम्हें प्रोग्राम के हेड ने यहाँ आने कैसे दे दिया, तुम यूनिवर्स के इक्वेशन के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। लेकिन adam उन्हें समझाने की बहुत कोशिश करता है, बट वो कंटिन्यू बोलते ही जा रहे थे, जिस वजह से adam गुस्से में आकर अपने डैड को एक पंच मारता है।
जिसके बाद वो जूनियर adam से पूछते हैं कि तुम तो मुझसे इतना प्यार करते थे, फिर बड़े होकर इतने बदतमीज कैसे हो गए? और फिर लुइस adam को भी एक जोरदार पंच मारते हैं। फिर जब दोनों का दिमाग थोड़ा ठंडा होता है तो adam अपने डैड को समझाता है कि सोवियंट आपको धोखा देगी और आपके वोम होल के इक्वेशन के सक्सेस होने के बाद माया फ्यूचर में इसका गलत इस्तेमाल करेगी, इसीलिए हमें टाइम मशीन को इन्वेंट होने से रोकना पड़ेगा। जिसके बाद हम माया को देखते हैं, जो 2050 से 2018 में adam का पीछा करते हुए आई थी। वो खुद से मिलने जाती है तो 2018 की माया उसे देखकर बहुत गुस्सा करती है और बोलती है कि तुम बार बार ऐसा नहीं कर सकती, तुम्हारे वजह से पूरे यूनिवर्स के समय में बदलाव होगा। बट वो उसे समझाती है कि हमें तुम्हारे दोस्त adam को रोकना होगा, नहीं तो फ्यूचर में टाइम ट्रेवल पॉसिबल नहीं हो पाएगा और तुम्हारा पूरा सपना अधूरा रह जाएगा, क्योंकि वो इन सबको डिस्ट्रॉय करना चाहता है और ये इन्वेंशन को होने से रोकना चाहता था। adam के डैड कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ, क्योंकि जो होना है वो हो जाना चाहिए, क्योंकि यही नियति है, तुम भविष्य को नहीं बदल सकते। और वो उनकी हेल्प करने से साफ मना कर देते हैं। जिसके बाद adam और जूनियर adam इसे अकेले करने का फैसला करते हैं और वो सोवियत के लेबोरेटरी में दुनिया की सबसे बड़े इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर को डिस्ट्रॉय करने चले जाते हैं। adam जूनियर adam को बैकअप के लिए अपने बैग से एक गैजेट देता है और जब वो लैब के अंदर जा रहा था तभी उसे फ्यूचर से आए माया के सोल्जर्स उसे पकड़ लेते हैं और बोलते हैं कि हम तुम्हें वापस 2050 में लेकर जाएँगे। जिसके बाद जूनियर adam अपने गैजेट से अपने ड्रोन को कंट्रोल करके उन सभी सोल्जर्स को धोने लगता है और adam भी अपने सोर्ड से उन लोगों के ऊपर अटैक करने लगता है। इसी दौरान एक कार adam को हिट करने वाली थी कि तभी adam के डैड एक कार लेकर आते हैं और उस कार को अपने कार से हिट कर देते हैं और कहते हैं वुहू, आज तो मजा ही आ गया। जिसके बाद adam उनसे कहता है कि आज तो आपने मुझे मार ही डाला था, आखिर आप यहाँ आए ही क्यों हो? जिस पर वो कहते हैं कि जो काम तुम करने जा रहे हो वो मेरे बिना करना इम्पॉसिबल होगा। adam कहता है कि मुझे एक्सेलरेटर को तबाह करना है, जिस पर उसके डैड कहते हैं कि हमें इसे रोकने के लिए एक्सेलरेटर को नहीं बल्कि मेरे मैथमेटिकल इक्वेशन को डिस्ट्रॉय करना होगा, जो कि एक ड्राइव में है। और फिर उसके डैड उसे अपने साथ उस बड़े से लेबोरेटरी में लेकर जाते हैं और उस ड्राइव को निकाल कर उसे adam को दे देते हैं। मगर तभी 2018 और 2050 की माया वहां आ जाती है। adam के डैड 2018 वाली माया से कहती है कि हम दोनों में समझौता हुआ था कि तुम इसका गलत इस्तेमाल नहीं करोगी। जिसके बाद 2015 वाली माया कहती है कि ये सब मेरा है और क्या करना है और क्या नहीं ये मैं डिसाइड करूंगी। और फिर वो adam से ड्राइव को मांगती है, मगर जब वो ड्राइव नहीं देता तो माया जूनियर adam को वहां लेकर आती है, जिसे उन लोगों ने बंदी बना लिया था। वो उसे ब्लैकमेल करने की कोशिश करती है और फिर adam के इशारे पर जूनियर adam माया को धक्का दे देता है, जिससे कि उसकी गन से एक बुलेट निकलकर लेबोरेटरी के सील पर हिट करती है, जिससे कि लेबोरेटरी का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर ऑन हो जाता है और लोहे की सारी चीजें धीरे धीरे उस एक्सेलरेटर से जाकर चिपकने लगती है। इवन फ्यूचर से आए रोबोट भी उससे चिपकने लगते हैं, जिनमें से एक रोबोट जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर की तरफ खींच रहा था तो वो अपने साथ साथ जूनियर adam को भी पकड़ लेता है, जिससे कि वो दोनों के दोनों चिपक जाते हैं।
adam के डैड उसे बंद करने की कोशिश करते हैं और माया के कहने पर क्रिस्टोस adam से वो डिस्क छीनने की कोशिश करता है और तभी जूनियर adam खुद को उस फ्यूचरिस्टिक सोल्जर से छुड़ाकर भाग निकलता है और वो adam के सोर्ड को उठाकर क्रिस्टोस को मारने आता है, बट वो खुद ही पिट जाता है। और फिर क्रिस्टोस adam को ज़मीन पर लिटाकर उससे ड्रैप छीनने की कोशिश कर रहा था। तभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर के पावर बढ़ने की वजह से डोर में लगी लोहे की इक्विपमेंट निकलकर एक्सेलरेटर की तरफ़ खींचने लगती है, जिसका फ़ायदा उठाकर adam क्रिस्टोस को ऊपर पुश कर देता है और वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर में जाकर मर जाता है। सारे सिस्टम डिस्ट्रॉय होने की वजह से वहाँ मौजूद सारे लोहे की चीज़ें तेज़ी से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर की तरफ़ खींच रहे थे और adam के डैड लुइस भी उसे रोक नहीं पा रहे थे, जिसके बाद 2015 की माया आकर उन लोगों के ऊपर गन पॉइंट कर देती है और कहती है, मुझे वो ड्राइव दे दो, वरना मैं तुम्हें मार दूँगी। जिसके बाद adam के डैड उनके आगे आ जाते हैं और कहते हैं कि तुम्हें उनसे पहले मुझे मारना होगा। जिसके बाद adam बोलता है, डैड, ज़्यादा हीरो बनने की कोशिश ना करे, क्योंकि वो बंदूक आपका चूरा बनाने के बाद हम दोनों का भी चूरा बना देगी। माया कहती है, सॉरी लुइस, मुझे मजबूर मत करो। लुइस कहता है, माया, तुम ऐसी नहीं हो, तुम ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर माया कहती है, मैं कोई मज़ाक नहीं कर रही हूँ, मैं इसके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, अपने बेटे से पूछ लो, मैंने इसके लिए तुम्हारे बेटे की बीवी को दो बार मारा है। ये सब सुनकर 2018 की माया को बहुत बुरा लग रहा था, जिसके बाद जैसे ही माया गोली चलाती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक्सेलरेटर के ऑन होने की वजह से वो बुलेट मुड़कर 2018 की माया को जा लगती है, जिससे कि 2018 और 2015 दोनों की माया मर जाती है। और अब वो एक्सेलरेटर उस एरिया को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर रहा था, मगर वक्त रहते वो तीनों वहाँ से बच निकलने में कामयाब हो जाते हैं। फिर वो तीनों अपने घर जाते हैं और लुइस अपने बेटे adam से माफ़ी माँगता है और कहता है कि मुझे पता है मैं फ्यूचर में तुम्हारे साथ नहीं रह पाऊँगा, तुम्हारा ख्याल नहीं रख पाऊँगा, बट मैं तुम लोगों से बहुत प्यार करता हूँ। जूनियर adam कहता है कि क्या हम कुछ नहीं कर सकते, जिसके बाद उनके डैड उनसे कहते हैं कि हाँ एक काम है जो हम लोगों को साथ मिलकर करना चाहिए। और फिर वो तीनों साथ मिलकर गेम खेलते हैं और गेम खेलते खेलते दोनों adam वहाँ से गायब हो जाते हैं। और अब हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं, जहाँ adam अपनी मॉम से बहुत प्यार करता था और उन्हें अच्छे से ट्रीट भी करता था। और 2015 में adam की वाइफ अभी भी ज़िंदा थी, क्योंकि 2018 में माया के मरने के बाद वो फ्यूचर में आई ही नहीं थी। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये मूवी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और जो लोग भी मेरे चैनल पर नए आए हैं।